Realme 3 Pro को भारत में 22 अप्रेल को लॉंच किया जाएगा Realme अपने अगले फ्लेक्शिप स्मार्टफोन के लॉंच की तारीक का एलान गुरुवार को एक थ्वीट के जरिये किया इसके अलावा कंपनी ने मीडिया इन्वाइट भी भेज दिये हैं दूसरी तरफ Realme के CEO माधव शेट ने बुधवार को एक थ्वीट में दावा किया कि Realme 3 Pro अपने सेगमेंट में फॉटनाइट स्पोर्ट करने वाला पहला फोन होगा नए Realme flagship हैंसेट को मार्केट में Xiaomi Redmi Note 7 Pro के जवाब में उतारा जा रहा है Realme 3 Pro को लाँच करने से पहले कमपनी ने बीते महीने Realme 3 को लाँच किया गया था ताजा ट्वीट के जरिये Realme ने एलान किया है कि Realme 3 Pro को भारत में 22 अप्रेल को लाँच किया जाएगा कमपनी इस दिन दुपहर साड़े बारह बजे दिल्ली विश्व विद्याले में एक एवेंट आयोजित करेगी बुधवार को Realme के CEO माधव शेट ने दावा किया कि Realme 3 Pro अपने सेगमेंट में Fortnite को स्पोर्ट करने वाला पहला फोन होगा उन्होंने कहा कि जब बात स्पीट की हो तो चिपसेट बेहद ही एहम हो जाता है Realme ने अभी तक Realme 3 Pro के प्रोसेसर के बारे में कोई जानकरी नहीं दी है हाला कि शुरुआती घुशना में इस फोन में 48MP सेंसर दिये जाने की जानकारी दी जा चकी है इससे पहले माधव शेट ने तीम Realme 3 Pro के तीम कैमरा सेंपल अपने ट्विटर अकाउंट पर साजा किये थे एक में सेल्फी कैमरे का दम दिखाया गया है जबकि बाकी दो में रियर कैमरा सेट अप का इस आधार पर फोन में इस्तेमाल किये गए हार्डवेय का पता नहीं चल पाया है हाला कि इंग में से एक तस्वीर प्राइमरी कैमरे में HDR स्पोर्ट होने की इशारा देती है एक और तस्वीर यही इशारा देती है कि सेल्फी कैमरे का रिजॉल्यूशन 13 मेगा पिक्सल से ज्यादा हो सकता है फिलहल इस वीडियो में इतना ही उमीद है ये वीडियो आपको पसंद आए होगी अगर आपका कोई सवाल या सुझाव है तो नीचे कॉमेंट करना मत पूलिएगा अगर आपने इस वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो लाइक और शेय कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि मैं ऐसी वीडियो आपके लिए लेकर आता रहता हूँ